आपके समाजिक विग्यान के परिक्षा में बस कुछी घंटे सेस बच गए हैं, समाजिक विग्यान में अधिकतर स्टुडेंट को लगता है कि पूरे-पूरे पांच सब्जक्ट का टेस्ट होने वाला है, इसलिए थोड़ा सा यहाँ परिक्षा हमारे लिए टफ हो जाएगा लेकिन बिल्कूल आपको प्रेशर नहीं लेना है, बिल्कूल आपको चिंतार नहीं करना है, काफी असान-असान कोश्चन पूछे जाएंगे आपको यह समझना है कि आज हम 19 फरवरी के दिन आपने परिक्षा हॉल में बैठे हुए हैं हमारे सामने कोश्चन है हमें एक एक कोश्चन का बहुत ही सोंच समझ करके जवाब देना है फटा फट से जवाब देना है इमांदारी पूरवग जवाब देना है तो चलिए जल्दी जल्दी से आप लोग नीचे लाइफ चैट में एक्टिव हो जाएए जवाब देने के लिए क्योंकि आपका यह जो लाइफ टेस्ट होने वाला है काफी महतपूर्ण होने वाला है सीधे सीधे कोश्चन आपके एक्जाम में पूछे जाएंगे लेकिन हाँ इसके पहले यदि आप लोग चैनल पर नए हैं पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजेगा ताकि आगे जितने सारे भी हम आपको गेस कोश्चन दें वाइरल कोश्चन दें ऐरोपीये शब्यता का पालना इउनान को कहा जाता है ईउनान को आनि कि डी नमर उप्षन हमारा सही हो जाएगा चलिये दूसरे नमर कोश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं दूसरा नमर कोश्चन 917 की रूसी क्रांती के समय किस जार का सासन था दूसरा नमर कोशन फड़ा फट से आप लोग जवाब बताए ये कौन सा उप्शन सही होगा तो दूसरा का सही जवाब हो जाएगा निकोलस दितिये निकोलस दितिये का सासन था किसका सासन था उनिसो सत्रा की रूसी करांती के समय निकोलस दितिये का सासन था अब चलिए अगला नमर कोश्चन, बियतनाम में रहने वाले फ्रांसीसी नागरीकों को क्या कहा जाता था, तो उसको कहा जाता था कोलोन, ध्यान रखिएगा, C नमर आप्शन से हो जाएगा, बियतनाम में रहने वाले फ्रांसीसी नागरीकों को कोलोन कहा जाता था, फड़ा का सही जवाब हो जाएगा लोहा को लोहा को उद्योगों की जननी माना गया है इस लाइब टेस्ट में पांचो सब्जेक्ट के कोश्चन रहेंगे हिस्ट्री सिविक्स जोग्राफी एकोनोमिक्स और आपदा परमंधन पांचो नम्मर के कोश्चन रहेंगे पांचो सब्जक्ट से कोश्चन रहेंगे तो आपको बिंदास हो करके सिर्फ लाइफ टेस्ट देना है अगर आप इस लाइफ टेस्ट में 40 के उपर सही कर देते हैं तो समझे के 100% आप लोग मार्श ले करके आईएगा चलिए पाच्मा नमर कोश्चन फटा फट से आप की परधानता है भारत में किस परकार के क्रिशी की परधानता है तो भारत में जीबन निर्वाह क्रिशी की परधानता है चाठा का ए नमर ऑप्शन सही होगा यानि कि भारत में सिर्फ जीबन निर्वाह करने के लिए ही क्रिशी की जाती है चाठा का ए नमर ऑप्शन सही हो जाएगा फटा फट से आप लोग जवाब बताईए शात्मा नमर कोश्चन कह रहा है कि इनमें सत्ता की साज़ेदारी का एक सही लाव क्या है इनमें सत्ता की साज़ेदारी का एक सही लाव क्या है सात्मा नमर कोश्चन जल्दी से फटा फट से आप लोग बताईए तो सत्ता नगर निगम के मुख्य परशाशक को नगर आयुक्त बोलते हैं चलिए अगला नमर question मुद्रा के पर्मुख कारज है जल्दी से फटा-फट से आप लोग बताएं दस्वा नमर question मुद्रा के पर्मुख कारज कौन-कौन से है तो मुद्रा का कारज होता है बिनमै का माध्यम भी, मुल्य का मौपक भी मुल्य का संचे भी यानि कि D नमर उप्षन इनमें से सभी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अब चलिए 11 नमर कोश्चन मेजनी का संबंध किस संगठन से था मेजनी का संबंध किस संगठन से था सारे question ऐसे हैं जो सीधे सीधे आपके exam में पूछे जा सकते हैं तो ध्यान रखिएगा एक-एक question को अपने mind में set कर लीजेगा तो question है मेजनी का संबंद किस संगठन से था फटा-फट से आप लोग जबाब बताईए तो ध्यान रखिएगा मेजनी का संबंद था कार्बो नरी शंगठन से बी नमर option से होगा मेजनी का संबंद था कार्बो नरी शंगठन से चली बारा नमर question रूस में जार का अर्थ क्या होता है काफी मतपून question है जिस परकार से अभी तक math में और science में हमारे guess question लड़े हैं उसी परकार से social science में भी 100% guess question हम लड़ाएंगे आप लोग बस हमारे साथ बने रहिएगा ठीक है बरहमा number question जो guess question करेंगे उसको जरूर एक बार देख करके जाईएगा चलिए बरहमा number question बताएं रूस में जार का अर्थ क्या होता है तो रूस में जार का अर्थ क्या होता है रूस का समराठ यानि की बारह का D number option सही होगा रूस में जार का अर्थ होता है रूस का समराठ चलिए तेरा number question होआ होआ अंदोलन किस प्रकृति का था होआ होआ अंदोलन किस प्रकृति का था तो ध्यान रखिएगा करांतिकारी धार्मिक प्रकृति का था चलिए 14 नमर कोश्चन फड़ा फट से आप जबाब बताईए भारत में खिलाफत अंदोलन कब शुरू हुआ तो ध्यान रखिएगा जबाब बताईए क्या हो जाएगा कोलकाता आप लोग ध्यान रखिएगा उनिसे 17 में भारत में पहला जूट मील कोलकाता में अस्थापित हुआ था चलिए वर्ग का शोशन हुआ तो ध्यान रखिएगा 16 का सही जवाब हो जाएगा कि श्रमिक वर्ग का भी मध्यम वर्ग का भी उसके अलावा जो किसान वर्ग थे उनका भी सोचन हुआ यानि कि D नमर उप्शन उप्योक्त सभी हो जाएगा पुंजी पती वर्ग के द्वारा सभी वर्ग का सोचन किया गया अब चलिए 17 नमर कोशन को हम लोग देख लेते हैं कह सही नमर हो जाएगा भी नमर उप्सन रेशम करी उस्चा मार्ग का या नाम है तो रेशम उप्शन इसक का सही इक्जाम में रस्ट पिता के नाम से महात्मा गांदी को जाना जाता है सभी लोग जानते होंगे बापू भी नहें बोला जाता है चले बिस्वा नमर कोश्चन कौन सा समाजिक वर्ग बुध्ध जिवी वर्ग के रूप में उभर करके आया बिस्वा नमर कोश्चन फटा- ट्विश्मा का D number कुशन चलाए जब हम लेंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभी प्राइ क्या होता है जब हम लेंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभी प्राय क्या होता है तो हमारा अभी प्राय होता है कि समाज द्वारा इस्तिरियों और पुर्षों को दी गई असमान भूमकाए समाज के दोरा इस्तिरियों और पुर्षों के दोरा दी गई अशमान भूमकाएं के बारे में हम लोग लेंगिक भी भाजन में बात करते हैं कि इसका B नमर उप्षन सहीज हो जाएगा चले 22 नमर कोशन का फटा फट से आप लोग जबाब बताएए निमलिखित में कौन संगहराज की विशेस्ता नहीं है तो संगहराज की विशेस्ता एक खरी सासन पर नाली नहीं है C नमर उप्षन सही होगा जितना फास्ट हम कोशन पढ़ रहे हैं उतना फास्ट ही आप लोग जबाब देते जाएए क्योंकि आपके पास समय बहुत कम है आपको कम समय में अधिक कोशन का रिवाइज करना है 22 का C नमर उप्षन सही हो जाएगा चलिए आगला नमर कोशन बिहार में शंपून करांती का नेत्रित्व किषने किया तो जैपरकास नारायन ने डी नमर उप्षन सही होगा बिहार में शंपून करांती का नेत्रित्व जैपरकास नारायन ने किया चले 24 नम्मर कोश्चन इन में से कौन सी एक बात लोगतांतरिक व्यवस्थाओं के अनुरूप नहीं है इन में से कौन सी एक बात लोगतांतरिक व्यवस्थाओं के अनुरूप नहीं है तो इसका D नम्मर आप्शन सही हो जाएगा बहु संख्याको का सासन बहु संख्याको का तो यहां गोशना प्रस्ताबना में की गई है कि भारत एक लोगतांतरीक राज है 25 का A नमर उप्षन सही हो जाएगा 26 नमर कोशन कह रहा है कि किस लोग सवाचुनाब के बाद महिलाओं की भागदारी 10 परतिसत से अधीक हो गई 26 का B नमर उप्षन सही हो जाएगा लोग तंत्र का प्राण किसे कहा गया है 28 मा नमर कोशन फटा फट से आप जवाब बताईए लोग तंत्र का प्राण किसे कहा गया है राजनीतिक देल 28 का ए नमर उप्शन सही हो जाएगा अगर आप इस लाइब टेस्ट में 40-50-60 नमर ला रहा है तो समझे के 100% आप लोग का म बिभाजन कितनी सुचियों में हुआ है भारत में शंग एवं राजियों के बीच अधिकारों का बिभाजन कितनी सुचियों में हुआ है तो इसका सही जवाब हो जाएगा तीन सुचियों में 29 का ए नमर उप्शन सही हो जाएगा अब चलिए एकला नमर कोश्चन कोश्चन कास हुआ था कौन से युग में तो ध्यान रखिएगा मध्धय युग में ए नम्मर उप्शन सही हो जाएगा चलिए 32 नमर कोशन का जवाब आप लोग बताएगे 32 नमर कोशन है कि आ विभाजित बिहार में निमने लिखित में कौन एक मात्र नियोजित नगर था तो इसका सह जवाब हो जागा जमसेदपूर सिर्फ और सिर्फ जमसेदपूर ही एक नियोजित नगर था 32 का सी नमर उप्शन सही होगा चलिए 33 नमर कोशन पटना हवाई अड़ा का नाम पटना हवाई अड़ा का नाम क्या है तो पटना हवाई अड़ा का नाम है जै परकास नरायन अं डियान रखियेगा नमर आप संद्स यहल्ग को जाएगा उसी प्रकार के कोश्चन आएंगे आप फटापट से लाइक और शेयर करते जाएगए और जो भी है स्टुडिन नए हमारे साथ जुडते जा रहे हैं चैनल को भी सब्सक्राइब करते जाएगा ताके सारे गेस कोश्चन सारे अंसर की आपको जितना जल्दी से जल्दी हो सके हम प्रोभाइट करा सकें चलिए 36 नमर कोश्चन कावर जील इस्थित है कावर जील कौन से जीला में है तो कावर जील बेगुसराय जीला में है सी नमर ऑप्सन सही हो जाएगा कावर जील बेगुसराय में है संजय गांधी जैवी कुद्यान किस नगर में इस्थित है तो इसका सही जवाब हो जाएगा पटना में चलिए अलतरिस नमर कोश्चन निमनलिकित में कौन सड़कों का एक वर्ग नहीं है तो इसका सही जवाब हो जाएगा पूरव पश्चिम गलियारा पूरव पश्चिम गलियारा सड़कों का एक वर्ग नहीं है उसके अलाबा जो सिमांत भी होता है वह सड़कों का एक वर्ग है सिमांत सड़के भी सड़कों का एक वर्ग है आएगा ऐसा मत सोच लिजेगा कि सर बहुत असान असान पूछ रहे हैं और एक्जाम में हमसे बहुत हाड़ हाड़ पूछा जाएगा जिस लेवल का कोश्चन हम आपको प्रैक्टिस कर बारा है 100% आएगा क्योंकि साइंस में लड़ा है जितने सारे भी अब्यक्टिव कोश् सीधे सीधे आपके एक्जाम में लड़ गये हैं इसलिए हम आपको बोल रहे हैं आगे से भी जितने सारे भी गेस कोश्चन आपको बताते हैं एक एक कोश्चन को ध्यान से याद करके जाईएगा जल्दी से 40 नमर कोश्चन फटाफट से आप लोग बताईए भारत के किस र का कार्ज उत्पादन करना नहीं होता है चलिए 42 नमर कोश्चन भारत का किंद्रिये बैंक कौन है भारत का किंद्रिये बैंक क्या हवाला कोश्चन काफी मतपून कोश्चन है भी वी कोश्चन है भारत का किंद्रिये बैंक रिजर्फ बैंक ओफ इंडिया हो जाएगा इनमर option इन में से सभी इसका सही जवाब हो जाएगा चलिए 44 नमर कोशन पारले समू के थमसम ब्रांड को किस बहुराश्ट्रिये कंपणी ने खरीद लिया है तो ध्यान रखिएगा थमसम को को का कोला कंपणी ने खरीद लिया है चलिए अगला नमर कोशन 45 नमर निमनलिखित में कि बाला से सबसे अधीक हानी किसकी होती है तो देख लिजे यहाँ पर सबसे अधीक पूछा जा रहा है तो फसल का हो जाएगा अगर सबसे अधीक नहीं रहता अगर सिर्फ और सिर्फ पूछा जाता कि निमनलिखित में बाला से क्या क्या चीज कहानी होता है तो उप्युक्त सभी हो जाता लेकिन सबसे अधिक पूछा जा रहा है तो सबसे अधिक फसल का यहां नहीं होता है चलिए 46 नमर कोशन समाने संचार वेवस्था के बाधित होने का मुख्य कारण क्या होता है जल्दी से फटा फट से आप लोग बताईए समाने संचार वेवस्था के बाधित होने का मुख्य कारण होता है केबल का तूट जाना 46 का ए नमर आप्शन सही होगा चलिए 47 नमर कोशन का आप लोग बिल्कुल सही सही जवाब बताईएगा भुकंप केंदर के उद्रवादर पिर्थवी पर इस्तित केंदर को क्या कह जाता है इस प्रकार के कोशन सीधे सीधे आपके एक्जाम में पूछे जाएंगे भुकंप केंदर के उद्रवादर पिर्थवी पर स्तित केंदर को क्या जाता है तो उसको अधी केंदर बोला जाता है बी नमर आप्शन सही हो जाएगा अगला नमर कोशन 49 नमर है 1905 इसमी में बंगाल का बीभाजन किस ने किया था 1905 इसमी में बंगाल का वी भाजन किसने किया था तो उसका सही जवाब हो जाएगा लौट करजन ने C नमर आप्शन सही हो जाएगा करजन ने ठीक है उन्चास का C नमर आप्शन सही जवाब हो जाएगा अब चलिए हम लोग 50 समें नमर कोशन की तरब बढ़ते हैं अब चलिए सिर्फ और सिर्फ तीस कोशन से बच गए हैं उसको जल्दी जल्दी से आप लोग देख लीजे काफी मतपुन कोशन होने वाले हैं सिधी लकीरों का अतीला के रूप में किसका चितरन किया गया तो एक आवन का सही जवाब हो जाएगा बैरान हास्मैन का सिधा लकीरों का अतीला के रूप में उसका चितरन किया गया चले फटापट से बामन नमर कोशन, क्या कह रहा है, कह रहा है कि पस्मीना उन किस जानवर के रोएं से बनाया जाता है, तो ध्यान रखियेगा पस्मीना उन जो होता है, उबह पस्मीना भेंड के रोएं से ही बनाया जाता है, तो इसका सही जवाब ए नमर उप्सन हो जाएग पस्मीना भेंड पूरा नाम भी रह सकता है और फिर सिर्फ भेंड भी लिखा हुआ रह सकता है बामन का ए नमर उप्शन सही होगा अगला नमर कोशन कांडला पतन किस राज्य में बनाया गया है कांडला पतन किस राज्य में बनाया गया है तिरपन नमर कोशन तो इसका सही ज ध्यान रखेगा आप लोग हाजी पूर में बी नम्मर उप्सन सही हो जाएगा अब च्छलिए कोशन है जो कि काफी मत्वपून कोशन है भारत में दल्बादल कानून किस वर्स लागऊ हुआ पचला नंबर कोशन जो कि काफी मत्वपून है बिस्व में सबसे बड़ा लोग तांतरिक देश बिस्व कास सबसे बड़ा लोग तांतरिक देश कोन है तो ध्यान रखिएगा भारत है बिस्व कास सबसे बड़ा लोग तांतरिक देश भारत है चलिए संतामन नमर कोश्चन काफी मतपुन कोशन है देख लीजे संतामन नमर कोशन हर हाल में आपके एकजाम में पूछा जाएगा मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्ज करती हो मुद्रा की यह परिभाशा किस ने दी तो ध्यान रखिएगा इसका सही जवाब हो जाएगा होटले बीदर्ष ने आने की C नमर आप्शन सही हो जाएगा मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्ज करती है यह मुद्रा की परिभाशा होटले बीदर्ष के द्वारा दिया गया था चलिए अंठामन नमर कोशन अंठामन का डी नमर आप्शन सही हो जाएगा चलिए उनसट नमर कोशन फटापट से आप लोग लाइक और सब्सक्राइब करते चलिए जो भी यह स्टुडेंट नए नए हमारे साथ जूट रहे हैं वो जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिएगा अब काफी मतपून आपको गेस कोश्चन अंदेने वाले हैं गाडन सीटी के अविधारना किस ने विक्सित की थी गाडन सीटी की अविधारना किस के द्वारा विक्सित की आगया तो ध्यान रखियेगा एबनेजर होबर्ट के दोरा 69 का A नमर उप्शन अगर सही मारेंगे तो बिल्कुल सही जवाब होगा गार्डन सीटी के अबधारना एबनेजर होबर्ट चलिए 60 मा नमर कोशन गुटेन वर्ग का जन्म किस देश में हुआ था गुटेन बर्ग का जन्म किस देश में हुआ था तो ध्यान रखिएगा गुटेन बर्ग का जन्म हुआ था जर्मानी में बी नमर उप्शन सही होगा गुटेन बर्ग का जन्म हुआ था जर्मानी में चलिए एक सेट नमर कोशन भारतिये राष्ट्रिये कॉंग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे काफी मतपून कोशन है भारतिये राष्ट्रिये कॉंग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे तो ध्यान रखियेगा इसका सही जवाब हो जागा W.C. बनर जी इस कोशन को आप लोग दास कैपिटल की रचना काल मार्ष के द्वारा किया गया था दी नमर आप्सन से योगा दास कैपिटल की रचना काल मार्ष के द्वारा किया गया था चलिए अगला नमर कोशन है कि रक्तेवं लौह की निती काविल अंबन किशने किया Gary Baldi Peso से क्या था तो ध्यान रखेगा Gary Baldi Peso से एक नाविक था चलिए एकला नमर कोशन है 5 नमर कोशन रूस में क्रिशक दास प्रथा का अंत कब हुआ रूस में क्रिशक दास प्रथा का अंत हुआ था कितने स्वि में? 1861 इसका बिलकूल सही जवाब हो जाएगा 65 का अगर यह नमर उप्शन मारेंगे तो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा 1861 चलिए the history of the loss of Vietnam किस ने लिखा है जल्दी से फटाफट चाप लोग जवाब बताइए the history of the loss of Vietnam किस के दोरा लिखाया गया है तो ध्यान रखिएगा the history of the loss of Vietnam फान बोई चाओ के दोरा लिखा गया है फान बोई चाओ ध्यान रखिएगा 66 का बी नमर उप्शन चलिए अगला नमर कोशन 66 का नमर कोशन कहरा है कि पुर्ण स्वाराज की मांग का प्रस्ताब कांग्रेस के किस वार्थी का दिवेशन में पारित हुआ तो ध्यान रखिएगा यावला कोशन काफी महत्वपूर्ण है इसका सही जवाब हो जाएगा 139 के लहोर अधिवेशन में 139 के लहोर अधिवेशन में कॉंग्रेस के पुनिश्वाराज का मंग प्रस्ताबित हुआ था चलिए अगला नमर कोशन AITUC का प्रतमाध्यक्ष किसे बनाया गया जल्दी से All India Trade Union Congress AITUC का फुल फॉर्म भी आपसे पूछा जा सकता है तो ध्यान रखिएगा AITUC का फुल फॉर्म होता है All India Trade Union Congress इसका प्रतमाध्यक्ष किसे बनाया गया था ध्यान रखिएगा AITUC का परतमा द्यक्ष लालालाज पत्राय को बनाया गया था 68 का B नमर उप्षन सही हो जाएगा चलिए 70 नमर कोशन कह रहा है कि काली मिर्दा का दूसरा नाम क्या है काफी मतपून कोशन है भुगोल का काली मिर्दा का दूसरा नाम क्या है तो ध्यान रखियेगा काली मिर्दा का दूसरा नाम होता है रेगूर मिर्दा 79 का B नमर उप्शन सही हो जाएगा चलिए 70 नमर कोशन फड़ापट से 10 कोशन और सेस बच गए काफी मतपूण कोशन है एक कोशन को भी आप लोग मिस मत करिएगा ने तो आपसे एक नमर मिस हो सकता है 70 नमर कोशन भारत के किस राज़ में बन का सबसे अधिक विस्तार है तो ध्यान रखियेगा मध्य परदेश में भारत के मध्य परदेश में बन का सबसे अधिक विस्तार पाया जाता है चलिए खत्तर नम्मर कोशन कहा रहा है कि कौन से राज में खनीज तेल का विशाल भंडार है जल्दी से बताईए किस राज में खनीज तेल का विशाल भंडार है खत्तर नम्मर कोशन तो इसका सही जवाब हो जाएगा असम में असम में खनीज तेल का विसाल भंडार है चलिए बात्तर नमर कोशन कहा रहा है किन में कौन उपभोगताउ द्योग है इसमें से कौन उपभोगताउ द्योग है बात्तर नमर कोशन तो सही जवाब क्या हो जागा सही जवाब हो जागा चीनी उद्योग सही जवाब हो जागा उपभोगताउ द्योग भी बोला जाता है चलिए फटाफट से आठ कोशन इसे इस पचे हैं आठो कोशन का जवाब हम लोग जानेंगे नागपुर्स चलक योजना के अंतरगत चलकों को कितने भागों में माटा गया तो ध्यान रखियेगा कुशेषवर अस्थान किस जीले में इस्तित है तो आप लोग ध्यान रखियेगा कि कुशेषवर अस्थान दर्भंगा में है कहां में है कुशेषवर अस्थान तो दर्भंगा में 24 का B नमर उप्शन सही होगा चलिए 75 नमर कोशन संजय गांधी जैवी कुद्यान किष्णगर में इस्तित है तो हम आपको बता दिये हैं कि संजय गांधी जैवी कुद्यान पटना में 75 का D नमर उप्शन सही हो जाएगा चलिए 76 नमर कोशन काफी महतपून कोशन है चलिए 78 नमर कोशन नमर कोशन नमलिकित में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में परियोग करता है कच्चे माल के रूप में परियोग करता है चूना पत्थर को कौन सा उद्योग तो ध्यान रख्ये का अब हुद्योग शिमिंट उद्योग होता है क्योंकि शिमिंट बनाने में कच्छे माल के रूप में ही चुना पत्थर का परियुक किया जाता है 78 का C नमर option जली अगला नमर question कहे रहा है कि भारत में ओर्तों के लिए अरचन की वेवस्था किस संस्था में है तो इसका さही जवाब हो जागा पंचायती राज वेवस्था में 89 का D नमर option सही जवाब हो जाएगा भारत में औरतों के लिए अरचन की विवस्था पंचायती राज विवस्था में है चलिए C नमर कोशन का सही जवाब आप लोग बताईएगा अंत्वला तो सब्भला काफी मतपुन कोश्चन है लोग सभा में निरवाचन है तो कूल सीटों की संख्या कितना होता है तो ध्यान रखिएगा लोग सभा में निरवाचन है तो कूल सीटों की संख्या 543 है 543 असी का C नमर option सही हो जाएगा और हो सकता है कि civics में आपसे पूछा जाए कि 543 में कितना sit लाने पर सरकार बनाई जा सकती है तो आप लोग ध्यान रखिएगा आधा से अधीक आधा से अगर एक sit वे अधीक है तो सरकार बनाया जा सकता है इसलिए 80 का C number option सही हो जाएगा तो चलिए काफी महतवपून आप लोग का रहे टेस्ट था काफी लजवाब टेस्ट था इसमें से बहुत सारे question सीधे सीधे आपके एकजाम में पूछे जाएंगे तो हम उमीद करते हैं कि आप लोग के लिए यह test काफी जादा महतवपून सावित होगा तो चलिए फड़ा अपट से आप लोग बताईए कि आप लोग का कितना question का अंसर सही हुआ है यदि आप लोग 50 question के उपर सही कर रहे हैं 80 में से हम आपको minimum 50 बता रहे हैं अगर आप लोग 50 को उपर सही कर रहे हैं तो हमें अदाबे के साथ का सकते हैं कि आप लोग 40 जरूर आप लोग सही कर दीजेगा 80 में से 40 आप लोग जरूर सही कर दीजेगा हम science के दिन ऐसा अक्सर देखे हैं कि कुछ बच्चे question का जवाब जानते थे लेकिन उसके बाद भी एक दो question गलत कर के आए हैं आपको इस परकार से आगे बिल्कुल नहीं करना है 40 में 40 आपको सही मार के आना है आपके सामने double option है आपके सामने 80 question का double option है दो question में से आपको एक question बनाना है आप लोग ध्यान रखिएगा 80 में से 40 बनाना है 50% का ही आपको अंसर देना है तो गलत होने का कोई chance ही नहीं रहने देना चाहिए इसलिए आप लोग 80 में से 40 question का बिल्कुल correct, बिल्कुल static, बिल्कुल संदार तरीके से अंसर दे कर कर आईएगा और उसी परकार से, जिस परकार से हम आपको objective में बता रहा है उसी परकार से subjective में जो guest question करा है उसको भी एक नजर में, एक जलक में पूरे question को देख लिजेगा ताकि पूरा चीज आपके दिमाग में पहले से ही set रहे तो चलिए, फिर मिलेंगे हम आपसे अगले वीडियो में उम्मीद करते हैं, आपके लिए यावला वीडियो काफी महतपूर्ण होगा तो चलिए फटा फट से आप लोग अभी तक अगर like नहीं किये हैं तो जल्दी से आप लोग like कर दीजे और जो भी है student channel पर नहीं है पहली बार वीडियो देख रहे हैं, जल्दी से चैनल को subscribe कर दीए ताकि आगे के भी इस सभी वीडियो का notification आपको मिल सके हमारा वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुँच सके नहीं तो अगर आप हमारे वीडियो से बंची तरह जेएगा तो काफी महतपून guest question आपसे miss हो जाएगा एक जाम में आपसे number miss हो जाएगा इसलिए आप लोग जल्दी से जल्दी फटा फट से channel को subscribe कर दीए ताकि जैसे ही हम आपके guest question दे, viral question दे तो फटा फट से आप उस question को प्राप्त कर सकें जल्दी से होगा question आपके पास पहुँच सके तो फटा फट से channel को subscribe कर दीजे चलिए फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में हमारी दुआए आपके शाथ है हम उमीद करते हैं कि आप सभी लोग बेहतरी नमबर लाइएगा मासर सती का सिरवाद आप पर हमेशा बना रहेगा मासर सती आप पर अपनी क्रिपा द्रिष्टी हमेशा बनाए रखेंगे तो चलिए फिर मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में तब तक के लिए जहिंद धन्यवाद